बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज आपके साथ बहुत ही यूनिक सा पराठा शेयर करूँगी। ये देखिए, बहुत ही मज़ेदार ये tasty ये पराठा बनता है और ये आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो welcome करती हूँ tasty recipes By Shazia में। तो इसके लिए हमने सबसे पहले डो तैयार करनी है। तो डो तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर 2 कप मैदा लिया है। इसको आप स्टेन कर लें और इसमें हल्का सा नमक ऐड कर लें अपने टेस्ट के हिसाब से। और ऑयल इसमें ऐड करेंगे 4 चम्मच। इसको अच्छी तरह आपने मिक्स कर लेना इस तरीके से। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करें। नॉर्मल तरीके से आपने इस डो को गूंदना है, जैसे आप आटा गूंदते हैं इसी तरीके से। ये देखें, तो डो को हमने ऊपर से कवर करके रख देना है 10 मिनट के लिए। अब इसकी फिलिंग तैयार करेंगे। तो फिलिंग के लिए मैंने हाफ़ कप यहाँ पर प्याज लिया है चॉप किया हुआ, और इसमें 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स, मोटी कुटी हुई लाल मिर्च, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से इस्तेमाल कीजिए, सब्ज़ मिर्चें और सब्ज़ धनिया, और इसको हम मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करके साइड पे करेंगे और यहाँ पर डो भी रेडी हो चुकी है। थोड़ा सा खुश्का लगाएंगे। तो इस डो के हमने एक ही साइज़ के पेड़े बनाने हैं। आपने जितनी रोटियां जितने पराठे बनाने हैं आप उतने पेड़े बनाएं, और इसके 6 पेड़े बनाऊंगी। ये देखें, इस तरीके से आपने एक ही साइज़ के पेड़े तैयार करने हैं। तो सारे पेड़े तैयार करके आपने रख लेने हैं इस तरीके से। अब इनकी रोटियां बेलेंगे। थोड़ा सा इसको हाथों से फैलाएंगे और इसकी हमने थोड़ी सी बड़ी रोटी तैयार करनी है। तो इसी तरीके से आपने सारी रोटियां तैयार कर लेनी है। जितनी बड़ी रोटी आपने बनानी है उतनी ही आप इसको बड़ी कर लें। ये देखें, आप 3 रोटियां रखेंगे और इसके ऊपर तैयार किया हुआ ये प्याज इस तरीके से साइडों पे आपने फैला देना है और दरमियान से खाली रहने देना है। ये देखें, तो सभी पराठों के ऊपर ये देखें मैंने इसी तरह से प्याज को फैला दिया है। अब हमने इस रोटी के ऊपर एक अंडा ऐड करना है। इस तरीके से आप पलट दें। ये देखें, दूसरी के ऊपर भी।
और तीसरी के ऊपर भी। सारी रोटियां आपने इसी तरह तैयार करनी है। और अब एक एक रोटी हमने पकड़ के इसके ऊपर इस तरह से रखनी है और इसके किनारों को अच्छी तरह से दबा देना है ताकि सफ़ेदी बाहर ना निकले। ये देखें, इसी तरीके से बाकी भी हम इसी तरह कवर करेंगे, साइडों को अच्छी तरह प्रेस करके। अब एहतियात से हमने एक एक रोटी उठानी है और तवे पे पलटनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरीके से आपने इसको तवे पर डालना है, साइडों पे ऑयल लगाना है। अब इसकी साइड को चेंज करेंगे। ये देखें, प्याज और अंडा अंदर से बिल्कुल पक चुका है। और ये देखें, तो पराठा यहाँ पर रेडी हो चुका है। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त ये पराठा बनता है। ये देखें, बहुत ही खस्ता और टेस्टी ये पराठा बनता है। आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आता है। ये देखें, मुझे उम्मीद है कि आप इस एग पराठे को ज़रूर ट्राई करेंगे और मुझे भी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा आपसे ये पराठा कैसा बना है। वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर्स में शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह हाफिज़।